अस्सलाम दोस्तों, आपका फिर से मैं स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल कतर खबर यूट्यूब चैनल पे। तो साथियों, आज की वीडियो में कतर से सबसे पहली जो खबर दोस्तों आ रही है, साथियों मैंने आपको कल के दिन वीडियो में बताया था, न्यूज़ में मैंने बताया था कि दोहा में तैंतीसवां इस साल बुक फेयर वहाँ पे इवेंट्स लगाया गया है, यानी किताबों का मेला एक तरह से सिंपल भाषा में समझ सकते हैं तो लगाया गया है। तो साथियों, एक वहाँ पे ओमान का पेविलियन लगाया गया जिसमें ओमान की सभी किताबें, इतिहास, जो भी चीज़ें वहाँ की होती ओमान की, वहाँ पे लगाया गया। तो यदि आप लोग देखना जाना चाहते हो, ओमान के बारे में कुछ जानना चाहते हो, पढ़ना चाहते हो, तो वहाँ पे ओमान की एक पवेलियन लगाया गया है दोहा बुक फेयर में। तो आप जाके वहाँ पे ये चीज़ों को जाकर देख सकते हो। तो आप लोग यदि इसमें इंटरेस्टेड हो, ये सब चीज़ में शौक़ रखते हो, देखना चाहते हो, जाकर आप देख सकते हो। अगली जो अपडेट आ रही है, Al Wakrah setup Al Sadd quarter final Al Rayyan cruise. साथियों, जैसा कि आप लोग जानते हो, कतर में आए दिन कोई ना कोई फुटबॉल मैच चलता ही रहता है। अभी कुछ दिन पहले अंडर 17 हुआ था, फिर S F C Asian cup हुआ। अभी साथियों एक और मैच चल रहा है वहाँ पे, जो वहाँ पे जो शहर बाई शहर मैच किया करवाया जा रहा है, जैसे कि अल वकरा के बीच में, अल साद के बीच में और अल रयान के बीच में। तो तीनों के बीच में दोस्तों वहाँ पे मैच मैच चल रहा था। तो फिलहाल अभी अल वकरा और अल साद के बीच में मैच है, तो इस दोनों टीमों में से दो जीतेगी, वो फाइनल खेलेगा अल रयान के साथ। तो देखते हैं साथियों, आज के दिन ये फाइनल ये क्वार्टर फाइनल मैच होने वाला है। तो जो भी इन दोनों दोनों टीमों में जीतती मैच है तो वो अल रयान अल अल रयान टीम के साथ दोस्तों फाइनल मैच खेलेगी। साथियों, अगली जो खबर आ रही है वीडियो के पे साथियों, एक, एक शख्स को देख के तो आप पहचान ही गए होंगे, जिन्होंने बड़े बड़े बाल रखे हुए, इसका नाम है नीरज चोपड़ा, जो कि इंडिया के ये स्टार भी हैं। इन्होंने साथियों बता दूं कि ओलंपिक में इन्होंने एक टाइटल जीता था दोस्तों, जो भाला फेंकने का दोस्तों जो होता है, उन्होंने गोल्ड मेडल जीता था। साथियों ये फिलहाल कतर आए हुए हैं। जैसे कि मैंने आपको दो दिन पहले बताया था कि कतर में एक वहाँ पे इवेंट होने वाला है, जो भाला फेंकने वाला जो गेम होता है वो होने वाला है। तो कतर में साथियों नीरज चोपड़ा पहुँच चुके हैं और भी दुनिया के जो बड़े बड़े खिलाड़ी हैं वो लोग भी वहाँ पे पहुँचे हुए हैं। तो जैसा कि वीडियो के पे साथियों आप देख सकते हैं, नीरज चोपड़ा भी वहाँ पर आ चुके हैं और ये साथियों मैच कतर में होने वाला है, जिसे कहा जाएगा डायमंड लीग। अब दोस्तों यदि आप लोग ये देखना जाना चाहते हो तो देखने जा जाकर देख सकते हो, नीरज चोपड़ा भी वहाँ पे आए हुए हैं। अगली जो अपडेट आ रही है, खबर आ रही है, बहुत ही बड़ी खबर है दोस्तों। बड़ी खबर इसलिए क्योंकि इंडिया का एक साथ 80 फ़्लाइटों को Cancel कर दिया गया है। जी हाँ साथियों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं, 80 फ़्लाइटों को Cancel किया गया और 80 फ़्लाइटें Cancel करना को आम बात या कोई मामूली बात नहीं होती है। अब दोस्तों ये फ़्लाइट जो Cancel किया गया, एयर इंडिया एक्सप्रेस, जो कि टाटा ग्रुप की दोस्तों ये एयरलाइंस है और बहुत ही ये बड़ी एयरलाइंस है पूरी दुनिया में दोस्तों टॉप पे भी माना जाता है। तो एयर इंडिया एक्सप्रेस की तरफ से लगभग अस्सी फ़्लाइटों को बंद किया गया, यानी टेम्प्रोरी क्लोज किया गया। इसके पीछे रीज़न बताया गया कि जो भी उसके क्रू मेंबर थे, यानी फ़्लाइट को उड़ाने वाले या फिर जो भी फ़्लाइट में दोस्तों जो महिलाएं होती है, अटेंडेंट जो होती है, उन वो लोग अचानक सभी बीमार पड़ गए।
जिसके वजह से एयर इंडिया की तरफ से सभी फ़्लाइटों को Cancel कर दिया गया। इसमें से सत्तर इंटरनेशनल फ़्लाइटें थीं और लगभग इसमें दस जो थी वो डोमेस्टिक फ़्लाइटें थी, यानी डोमेस्टिक फ़्लाइटें थी, जिसकी वजह से सभी अस्सी फ़्लाइटों को बंद कर दिया गया। अब साथियों, अब इसके पीछे रीज़न क्या है, वो अचानक क्यों बीमार पड़े, इसके बारे में कोई जानकारी निकल कर नहीं आ रही है। तो बताया गया दोस्तों, एक साथ इतने लोग बीमार होने की वजह से अस्सी अस्सी फ़्लाइटों को लगा वहाँ पे Cancel किया गया है। तो ये कुछ खबरें थी, अपडेट्स थी जो कि कुवैत से आ रही थी, कतर से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। मिलता हूँ साथियों नेक्स्ट वीडियो पे। जय हिंद, अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर।